Hello students, welcome again to my channel. हम कर रहे हैं आजकल एक्सरसाइज 9.2 के एग्जांपल्स जो कि एपी यानी arithmetic progression पर बेस्ड हैं। और मैंने आपको लास्ट वीडियो में एग्जांपल नंबर 4, 5 एंड 7 कराए थे। एग्जांपल नंबर 6 थोड़ा डिफरेंट था तो हमने छोड़ दिया था। अब हम देखते हैं एग्जांपल नंबर 6 क्या है। The sum of n terms of two APs, दो एपी हैं, अलग अलग एपी हैं और उनकी एन टर्म्स का sum are in this ratio, और रेशो क्या है 3n + 8 ratio 7n + 15। Find the ratio of their 12th terms. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पर्पज़ से भी ये, और बहुत बार ये एग्जाम में आता है, तो थोड़ा ध्यान से ये समझने का क्वेश्चन है कि हमें क्या दिया गया है। सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि दो एपी हमें दी गई हैं अलग अलग, उनके एन टर्म्स का सम है और उस सम की रेशो दे रखी है, सम नहीं दे रखा है हमें, क्लियर। तो हमें उन्हीं दोनों एपीज़ की 12th terms की रेशो फाइंड करनी है। यानी कि अगर एक का सम मैं एसएन ले लूँ और दूसरे का एसएन डैश ले लूँ तो SN by SN dash हमें दे रखा है 3n + 8 by 7n + 15, समझे बात को। और उन्हीं की 12th term का हमने रेशो निकालना है, तो पहले की 12th term और दूसरे की 12th term को मैं डैश से लगाऊं तो ये हमने फाइंड करना है, यानी सम से टर्म पे जाना है। Got it? तो मैंने आपको बताया जब भी एपी का क्वेश्चन आता है सबसे पहले आपने उसकी फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस को डिफाइन करना है। तो सबसे पहले तो हम ले लेते हैं let small a and small d are first term and common difference of first AP। भाई जो पहली एपी है उसकी फर्स्ट टर्म हमने स्मॉल ए ले ली, उसकी कॉमन डिफरेंस को हमने स्मॉल डी ले लिया, and capital A and capital D are respectively first term and common difference of second AP। क्योंकि दो अलग अलग एपी हैं तो दोनों की फर्स्ट टर्म भी अलग अलग होगी और दोनों का कॉमन डिफरेंस भी अलग अलग होगा। तो पहली एपी की first term small a small d difference, capital A first term ले ली, कैपिटल डी ले लिया हमने उनका डिफरेंस। अब हमें दोनों के सम ऑफ एन टर्म्स हैं तो हम ले लेते हैं पहली एपी का एसएन, ठीक है। तो let Sn is equal to sum of n terms of first AP, ठीक है भाई। तो ये क्या बन जाएगा <clears throat> इसको SN ही रहने देते हैं वैसे अभी हम, और SN dash हो जाएगा sum of n terms of second AP। Clear? इसमें मैंने डैश लगा दिया। गिवन क्या है? अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें क्या गिवन है, SN by SN dash का जो रेशो है, ये देखो, ये अभी मैंने आपको दिखाया क्या था, 3n plus 8 by 7n plus 15। Just यहाँ पर अब आपने क्या करना है, SN और SN dash का फॉर्मूला लगाना है, ठीक है। तो ऊपर वाले SN का फॉर्मूला लगाओ, n by 2, small a और स्मॉल d है भाई, स्मॉल a और स्मॉल d है, तो 2a plus n minus 1 के साथ d divided by, अब ध्यान देना इसकी भी n ही टर्म है भाई, इसकी 50 टर्म है तो इसकी भी 50 ही टर्म है, समझ में आ रही है बात। तो ये भी हो जाएगा n by 2, लेकिन इसका a capital है तो 2a plus n minus 1 into capital D is equal to 3n plus 8 by 7n plus 15। समझ में आया यहाँ तक? n by 2 और n by 2 ऊपर नीचे कॉमन है तो they will cancel each other, और हमारे पास क्या बच जाता है, 2a plus n minus 1 into d by 2 capital A plus n minus 1 into capital D is equal to 3n plus 8 by 7n plus 15, जिसे हमने इक्वेशन नंबर 1 नेम दे दिया। क्लियर है यहाँ तक आपको? अब आप एक बात को समझें कि बेटा जी हमने रेशो निकालनी है, तो रेशो के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि हम दोनों की 12वीं टर्म निकालें फिर रेशो निकालें, नहीं, क्योंकि उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा कंडीशंस चाहिए। हमें पहली एपी की भी ए और डी चाहिए, दूसरे का भी ए और डी चाहिए, only then we can find that. तो यहीं से हम एक आइडिया लेते हैं कि एक्चुअल में हमें करना क्या है। समझने की कोशिश करना भाई, हम पहले ही पता लगाते हैं कि हमें करना क्या है। A12 by A12 हमने निकालना है, ठीक है। AN का फॉर्मूला मैं आपको करा चुकी हूँ, हमने 10th में भी किया था कि a plus n minus 1 into d। तो ये हमारा काम है निकालना, ठीक है। इस पे अगर मैं फॉर्मूला लगाऊं तो ये क्या बनेगा, ऊपर वाला बनेगा a plus 11d और ये बनेगा कैपिटल A plus 11d। असल में ये रेशो हमने फाइंड करना है, और अगर हम थोड़ा सा ध्यान दें तो यहाँ से हम इस तक पहुँच सकते हैं। मेरी दोनों फिंगर्स पे आपका ध्यान होना चाहिए। देखो दोनों जो एरिया मैं हाईलाइट कर रही हूँ कि इन दोनों पर ये असल में हमने फाइंड करना है कि यहाँ 11 आना चाहिए। ध्यान से समझना। अब अगर यहाँ 11 कब आए, जब मैं यहाँ 12 रखूँ, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ 12 रखती हूँ तो ये 2a आता है, बहुत ध्यान से समझना है, ये है 2a यानी कि a का डबल, तो यहाँ भी डबल आना चाहिए, यानी कि 11 का डबल क्या आना चाहिए, 22। और 22 कब आएगा, जब मैं यहाँ n की जगह 23 रखती हूँ, ठीक है। इसके लिए आप एक छोटा सा हिंट ध्यान रख लो कि जितने नंबर की टर्म का आपने रेशो निकालना है, आपने 12वीं टर्म का रेशो निकालना है तो 2n minus 1 यानी 12 के दुगने में से 1 घटा दो, 12 दूनी 24, 24 में से 1 गया 23, तो आप यहाँ पर दोनों तरफ n की जगह पर 23 रख दो। क्लियर है, समझ में आ रही है मेरी बात कि जिस नंबर की टर्म का रेशो निकालना है उसके डबल से एक कम रख दो। अभी आप देखो कैसे, put n is equal to 23 in both sides, put n is equal to 23 in both sides। तो देखो 2a plus यहाँ मैं रखूँगी 23 minus 1 into d, 2a plus 23 minus 1 into capital D, 3 into 23 plus 8, 7 into 23 plus 15। ठीक है भाई, आगे बढ़ें। ये हो गया 2a plus 22d, ये हो गया कैपिटल 2a plus 22d, और ये सिंपल मैथ है जिसे हम सॉल्व कर सकते हैं। 23 को 3 से करेंगे 69 प्लस 8, और 23 को 7 से करेंगे, देखो 7 3 जा 21, कैरिंग 2, 7 2 जा 14 प्लस 2 16 प्लस में 15। अब ध्यान दें, 2 यहाँ है, 2 यहाँ है, 2 यहाँ है, 2 यहाँ है, चारों टर्म्स ये इवन है, तो मैं ऊपर से भी 2 कॉमन ले सकती हूँ और नीचे से भी। ऊपर से मैंने 2 कॉमन लिया तो ये बचा a और ये बचा 11d, नीचे से मैंने 2 कॉमन लिया तो ये बचा कैपिटल A और ये बचा 11d। ठीक है भाई, 69 प्लस 8 ये हो गया 75, और 161 प्लस 15 ये हो गया 176। देखो 2 से 2 कैंसिल हो गया। इसी पेज पर अब मैं इसको कंप्लीट करूँगी। इसके बाद अब हम यहाँ आ जाते हैं, तो लेफ़्ट में जो है हमारा वो बच गया a plus 11d, ये हो गया कैपिटल A, capital D है भैया, नीचे मैं स्मॉल d लगा गई हूँ, कैपिटल A plus 11d, और ये हमारा कैंसिल हो जाना चाहिए 7 15 पे। यहाँ कुछ हम एक बार कैलकुलेशन फिर चेक करते हैं। हाँ जी, ये देखिए 69 प्लस 8 ये 77 आएगा। ठीक है, तो ये 77 बाई 176 आ रहा है, 77 बाई 176, ये 11 पे कैंसिल हो जाएगा, 11 7 जा 11 1 जा 11 6 जा 66। अब बाय डेफिनेशन देखो, मैं यहाँ ऊपर भी आपको बता चुकी हूँ, और वैसे भी a plus n minus 1 d से ये 12th term आ रही है, और ये भी a plus 11d है तो ये दूसरी AP की 12th term आ रही है। ठीक है भाई, ये पहली AP की 12th term है, ये दूसरी AP की 12th term है, और दोनों की जो 12th term किस रेशो में आ रही है, 7:16। तो हम यहाँ राइट कर सकते हैं a12 ratio a12 is equal to रेशो 16, ये हमारा आंसर आ जाता है। ये सब जो मैंने यहाँ बताया है आपको, this is the rough work only, इसको आपने जस्ट अंडरस्टैंड करना है, बाकी सारा क्वेश्चन आपका यहाँ पर आ जाता है। क्लियर है? फिर से मैं एक बार जल्दी से इसकी समरी करती हूँ, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बच्चों को दिक्कत करता है समझ आने में, कि हमें दो अलग अलग एपीज दे रखी हैं। एपी का कुछ हमें ए नहीं पता, डी नहीं पता, कुछ भी नहीं पता, सिर्फ उनकी nth terms की रेशो पता है और उनकी 12 nth term की भी नहीं, nth term के सम की, ये सबसे बड़ी बात है, क्योंकि nth term की रेशो पता हो तो फिर तो हम कोई भी टर्म की रेशो फाइंड कर सकते हैं। सम ऑफ nth term की रेशो पता है हमें और केवल केवल टर्म की रेशो हमने फाइंड करनी है। तो सबसे पहले दोनों एपी के लिए आपको ए और डी डिफाइन करना पड़ेगा। तो या तो A1 D1 A2 D2 ले लो, नहीं तो मैं small a small d capital A capital D prefer करती हूँ। स्मॉल ए स्मॉल डी पहली एपी के फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस हो गए, ये सेकंड एपी के हो गए। पहली एपी के एन टर्म्स का सम हमने SN ले लिया, दूसरी एपी के एन टर्म्स का सम हमने SN dash ले लिया। इन दोनों की रेशो हमें ये दे रखी है, तो जो जो बातें हमें पता है वो हम उनको यूज करते हुए चलते हैं। यहाँ हमने SN की डेफिनेशन लगा दी, फॉर्मूला नीचे लगा दिया, ये कैंसिल हो गया, दोनों साइड ये रिलेशन हमारे पास आ जाता है। इसके बाद हम एक थोड़ी देर के लिए रुक के दिमाग लगाते हैं कि असल में हमने करना क्या है। हमने एक्चुअल में इन दोनों की रेशो फाइंड करनी है। अब इस पे दिमाग लगाओ भाई, ये क्या है असल में, ये है a plus 11d और ये है a plus 11d, तो इन दोनों में कुछ ना कुछ रिलेशन तो देखो निकल के आ रहा है। यहाँ से यहाँ पहुँचना आसान है, कैसे पहुँचेंगे वो समझना है भाई। अब हमें 12th term निकालनी है, तो इसके लिए मैंने आपको ट्रिक बता दी है कि 2n - 1 ले लेना, ये आपने ध्यान रखना है। CTM, collect to your memory, इसको अपने दिमाग में फिट कर लो कि 2n - 1 लो, 23 आ गया, 23 पुट कर दो दोनों तरफ। जैसे ही आप दोनों तरफ 23 पुट करोगे आपका क्वेश्चन ऑटोमेटिकली यहाँ सॉल्व होता जाता है। कॉमन ले लेंगे a plus 11d a plus 11d, यहाँ भी 12th term आ गई, यहाँ भी 12th term आ गई और यहाँ इन दोनों की रेशो आ जाती है। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है बेटा arithmetic mean. देखो मीन शब्द तो हमने अपना मीन को हमने 9th में 10th class में पढ़ा हुआ है, जहाँ पर हम मीन या average of some given data हम फाइंड करते थे। अब ये है arithmetic mean. arithmetic mean का क्या मतलब है, हम इस चीज़ को एक छोटे से एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं पहले। कि सपोज कर लीजिए कि we have two numbers, let 3 and 7 are two numbers, okay. और हमें 3 और 7 के बीच में, in between 3 and 7 we have to insert one number say a। भाई मुझे 3 और 7 के बीच में कोई नंबर ए ऐसा डालना है कि ये जो हमें sequence मिली है ये sequence क्या बन जाए, एपी बन जाए। ध्यान से समझना भाई मेरी बात को।
I have two numbers 3 and 7, और 3 और 7 के बीच में मुझे एक ऐसा सिंगल नंबर डालना है कि जो ये न्यू sequence हमें मिली है वो न्यू sequence अगर एपी बन जाती है तो in that case A is called arithmetic mean, A is called arithmetic mean of 3 and 7। Clear? अब देखते हुए ये नंबर क्या हम फाइंड कर पाएंगे। अब क्योंकि ये एपी में है तो एपी में क्या होता है कि कॉमन डिफरेंस सेम होता है। भाई ये टर्म A1 है, ये टर्म A2 है, ये टर्म A3 है, कॉमन डिफरेंस सेम है, it means A2 minus A1 is equal to A3 minus A2। समझ आ रही है मेरी बात? भाई ये sequence अगर एपी है तो it means भाई A2 minus A1 किसके इक्वल होना चाहिए, A3 minus A2 के। तो A2 कितना है, A minus 3 is equal to A3 कितना है, 7 माइनस ए। एक देखो ए इधर भी है और इधर माइनस का, राइट साइड से लेफ्ट में लाओ तो ये हो गया a plus a is equal to ये 7 आ गया और 3 माइनस का था राइट में जाके प्लस का हो गया, कितना हो गया 10 हो गया। ए प्लस ए कितना हो गया 2a is equal to 10 and using algebra a हमारा आ जाता है 10/2 that is 5, यानी ए की वैल्यू 5 है। It means अगर 3 और 7 के इन बिटवीन हम 5 को डाल देते हैं तो जो न्यू sequence बनती है वो हमारी एपी बनती है एंड 5 is called. अब मैं ये आपको बता दूं कि arithmeticmean को मैं throughout the chapter in short AM लिखने जा रही हूँ। Then 5 is called arithmetic mean of 3 and 7। तो ये हम डायरेक्ट भी निकाल सकते थे, यहाँ तो ए की arithmeticmean निकालना था तो इसे तो हम डायरेक्ट भी निकाल सकते थे कि ए की वैल्यू क्या आ जाती, 3 प्लस 7/2 यानी कि 10/2 यानी कि 5। क्लियर? ध्यान से समझे मेरी बात को। हमने 3 और 7 के बीच में एक सिंगल नंबर ऐसा डाला कि जो हमें न्यू sequence मिली वो एपी बननी चाहिए। तो वो सिंगल नंबर मैंने प्रॉपर मेथड से आपको दिखाया कि कैसे हम फाइंड कर सकते हैं एपी से, और वही सिंगल नंबर हम डायरेक्ट भी, क्योंकि वो दो नंबर्स का मीन है तो वो क्या होता है sum of the data by the number of data, तो भी हमने निकाल दिया। लेकिन क्या arithmeticmean केवल एक ही होता है? ये तो फिर अपना जो हम सिंपल मीन करते थे वही आ जाएगा। अब आप इसी चीज़ को फिर से देखें आगे दोबारा कि अब मुझे 3 और 7 के बीच में दो नंबर्स इंसर्ट करने हैं, दो नंबर्स, ध्यान देंगे, two numbers, two different numbers insert करने हैं। मान लिया एक नंबर A1 है और दूसरा नंबर A2 है, तो ये जो sequence आपकी बनी वो बनी 3 A1 A2 and 7। Clear है? समझ आ रही है मेरी बात आपको?
3 a1 a2 7, और ये जो sequence है ये AP है। ठीक है भाई, this is an AP। हमें ऐसे दो नंबर्स a1 और a2 चाहिए जिनसे ये जो चार नंबर्स की sequence है ये AP बन जाए। क्लियर। अब हमें यहाँ तो भाई देखो a easily मिल गया था, अब दो नंबर्स इंसर्ट करने हैं बीच में, तो उसके लिए हमें ये देखना पड़ेगा कि हमारा कॉमन डिफरेंस क्या होना चाहिए, हमारा कॉमन डिफरेंस क्या होना चाहिए कि ये नंबर आ जाए और ये नंबर आ जाए। क्लियर, बात समझ आ रही है। तो ए तो हमारी जो फर्स्ट टर्म है, जो हमारी AP है, वो क्या बन गई, 3 a1 a2 7। A कितना हो गया, 3 हो गया। D कितना हो गया हमें नहीं पता। 7 हमारे कौन से नंबर की टर्म है, first second third fourth. A4 कितना हो गया, 7। A4 का फॉर्मूला क्या होता है, a plus 3d is equal to 7। तो a कितना है यहाँ, 3 plus 3d is equal to 7। Algebra लगा दीजिए, 3d is equal to 7 minus 3 that is 4। तो d हमारा कितना आ जाएगा, 4/3। कॉमन डिफरेंस हमारा कितना आ गया, 4/3। ध्यान से समझना है, यानी कि जब हमारा कॉमन डिफरेंस 4/3 आ गया तो ये जो टर्म है a1, ये टर्म है, ये हम कैसे निकालें, ये अब हमारी इस sequence की सेकंड टर्म है a1। A1 second term है, तो सेकंड टर्म का फॉर्मूला क्या होता है, a plus D। तो a plus D क्या हो जाएगा, 3 प्लस 4/3, 3 3 या 9 प्लस 4 यानी कि 13/3। और a2 हमारी AP की कौन सी टर्म है, 3 फर्स्ट टर्म है, a1 second term है, a2 हमारी थर्ड टर्म है। तो ये हो जाएगा a plus 2d, यानी कि 3 प्लस 2d का मतलब 4/3, यानी कि 3 प्लस 8/3, 3 3 या 9, 9 प्लस 8 कितना हो गया, 17/3। और ये जो हमारी AP थी वो क्या बन गई, देखिए ज़रा ध्यान से, 3 के बाद आ गया भाई 13/3, फिर आ गया 17/3 और फिर 7, और ये हमारी AP बन गई। और ये जो दो नंबर हमने बीच में इंसर्ट किए थे, ये दो नंबर, ये हमारे arithmetic means कहलाएंगे। क्लियर है। अभी मैंने आपको यहाँ एक एग्जाम्पल बताया कि किन्हीं दो नंबर्स के बीच में एक सिंगल नंबर ऐड करने से नई sequence अगर AP बनती है तो जो नंबर हमने इंसर्ट किया है वो हमारा arithmetic mean है, सिंगल arithmetic mean. यहाँ मैंने बताया दो arithmetic mean. इसी तरह हम किन्हीं दो नंबर्स के बीच में जितने मर्जी चाहे अर्थमेटिक मीन्स इंसर्ट कर सकते हैं। तो arithmetic mean का क्या मतलब है कि if A and B are two numbers and A1, A2, A n are such that, ध्यान से देखेंगे कि a comma a1 comma a2 comma a3 comma a n comma b is an AP। ठीक है भाई, ए और बी दो नंबर थे और उनके बीच में ये एन नंबर हमने डाल दिए, तो इस तरह से जो हमें नई sequence मिली वो नई sequence अगर एक एपी बनती है तो then a1 a2 a n are called arithmetic mean. ठीक है भाई, ये arithmetic means हमारे कहलाते हैं किसी भी एपी के। अब इन arithmetic means को फाइंड करने के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि हमें डी पता होना चाहिए। अगर हमें डी पता लग जाता है तो हम भाई ये arithmetic mean इजीली फाइंड कर सकते हैं। तो अभी इस लास्ट एग्जांपल में तो मैंने डी निकालना बताया है, सेम कंडीशन पे अब हम यहाँ फाइंड करने जा रहे हैं। आप ध्यान से देखें कि ये एन टर्म्स मैंने इनके बीच में डाली हैं और this is 1 and this is 2, दो टर्म्स ऑलरेडी हैं। तो अगर हमारे पास, अब आप ध्यान से देखें कि जो हमारी एपी है एक्चुअल में वो क्या है, वो है A, A1, A2, A3, AN और B, और इसमें हमारी कितनी टर्म्स हैं, n + 2 terms हैं। भाई n terms तो ये हो गई, एक ये हो गई, एक ये हो गई, n + 2 terms हो गई। तो हमें d निकालना है। बहुत ध्यान से देखो तो ये कौन से नंबर की टर्म है, ये n + 2th term है। तो n + 2th term हमारी हो गई b। n + 2th term का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, a plus n + 2 minus 1 into d is equal to b। A को तो राइट में ले जाओ, b में से माइनस कर दो, और ये हमारा हो जाएगा n plus दो में से एक गया एक, n plus 1 d is equal to b minus a। तो d की वैल्यू क्या आ जाएगी, b minus a by n plus 1, जिसमें b हमारी लास्ट टर्म है, a हमारी फर्स्ट टर्म है, और n means the number of arithmetic means inserted between two given numbers. दो नंबर्स के बीच में जितने arithmetic mean डाल रहे हैं उनकी संख्या n है। अभी मैं इस एग्जाम्पल पर एक बार आपको फिर लाना चाहूँगी कि अगर आप d को ध्यान से देखो तो जो ये 4/3 आ रहा है ये असल में कैसे आ रहा है, 7 - 3 बाय 2 + 1। बहुत ध्यान से देखना, 7 का मतलब लास्ट टर्म b, 3 का मतलब फर्स्ट टर्म a, 2 + 1 का मतलब बीच में ये दो arithmetic mean हमने डाले थे तो 2 से 1 ज़्यादा, तो ये वही फॉर्मूला आ रहा है b minus a by n plus 1। तो I hope कि यहाँ तक आपको ये बात समझ आई होगी कि अगर हमें कोई भी दो नंबर्स ऑलरेडी गिवन हैं तो हम उनके बीच में कितने भी नंबर्स चाहें उतने नंबर्स डालकर एक नई sequence बना सकते हैं, और वो नई sequence अगर एपी में है तो ये जो नंबर्स बीच में डाले जाते हैं वो arithmetic means कहलाते हैं।
अब इन arithmeticmean को फाइंड करने के लिए हमें d की ज़रूरत पड़ती है। तो d हमारा होता है b minus a by n plus 1, जिसमें b is the last term, a या भाई सेकंड नंबर, दो नंबर हमको गिवन है तो a first number होगा, b second number होगा, n वो उतनी टर्म्स AP वो arithmeticmeans की संख्या होगी जो हमने बीच में डालना है। अब यहाँ पर d आ गया। D आने के बाद आपने a1 का मतलब है पहला arithmeticmean. अब ये arithmeticmean तो पहला है, लेकिन ये AP की तो सेकंड टर्म है भाई, ध्यान से देखो, ये पूरी AP है, ये जो मैंने बॉक्स में डाल दिया ये पूरा AP है, ये AP की तो सेकंड टर्म है, लेकिन ये हमारा फर्स्ट arithmeticmean है और ये हमारी सेकंड टर्म ऑफ AP है, ठीक है। तो A1 हमारा सेकंड टर्म ऑफ AP क्या निकलेगा, A plus D। A2 second arithmetic mean है, लेकिन AP की तीसरी टर्म है, तो ये निकलेगा A plus 2D। A3 हमारा होगा A plus 3D, और ऐसे ही बेटा जी AN हमारा होगा A plus ND। तो ये बात आपने ध्यान रखनी है। फिर भी अगर इसमें कोई आपको डाउट रह जाता है तो आप मुझे ज़रूर लिखें कमेंट बॉक्स में। इसी कॉन्सेप्ट को अब हम एक एग्जाम्पल की हेल्प से और देखते हैं। This is example number 8 and the last example of exercise 9.2. Insert 6 numbers between 3 and 24. 3 और 24 के बीच में 6 नंबर डालो, such that the resulting sequence is an AP. अब ये देखिए, इन्होंने डायरेक्ट नहीं बोला कि आप arithmeticmean फाइंड करें, जो ये नंबर्स दो नंबर के बीच में डल रहे हैं जिससे हमारी रिजल्टिंग सीक्वेंस यानी जो बनने वाली नई सीक्वेंस है वो AP बन रही है, तो it means obviously हमने arithmeticmeans ही फाइंड करने हैं। तो हम कैसे सॉल्यूशन करें, गिवन नंबर्स are कौन कौन से हैं, 3, 24, ओके। और जो 6 नंबर्स हमने डालने हैं उन्हें हम सपोज कर लेते हैं, let A1, A2, A3, A4, A5 and A6 are 6 numbers inserted between 3 and 24। ठीक है भाई, because अब एपी बन गए, 3 और 24 के बीच में 6 नंबर डल गए, 2 नंबर पहले से थे, 6 और डल गए, 8 नंबर बन गए। तो 3, A1, A2, A3, A4, A5, A6 and 24 is an AP। ठीक है, एपी बन गई भाई। उसने पहले ही बोला है कि 6 नंबर ऐसे डालो कि रिजल्टिंग सीक्वेंस ये एपी है, तो हमने डी निकालना है, is an AP. तो पहले तो आप ये लिख लो यहाँ पर ए कितना है, 3 है, बी कितना है, 24 है। A means first number, B means last number, N means जितनी टर्म्स हमने बीच में डालनी है that is 6। तो डी का फॉर्मूला क्या था भाई, B minus A by N plus 1, तो 6 माइनस नहीं <laughs> उल्टा कर गई मैं, बी है 24, ए है 3, एन है 6 प्लस 1, 24 में से 3 गया 21 बाई 7 3 जा 21, डी आ गया हमारा 3, डी आ गया तो सारा क्वेश्चन हमारा अब डन है। अब हमें ये 6 नंबर निकालने हैं। A1, ये देखो अभी मैंने आपको यहाँ बताया है, देखिए मेरी फिंगर कहाँ A plus D पर, A1 का मतलब ए प्लस डी, क्योंकि वो पहला arithmeticmean भले ही है लेकिन AP की सेकंड टर्म है। तो A1 हो गया ए प्लस डी, ए 3 है, डी भी 3 है, 6 आ गया। A2 हो गया भाई ए प्लस 2D, ए 3 है, 2 ये हो गया, डी भी 3 है, 3 दूनी 6, 6 और 3 9 आ जाएगा। A3 का मतलब ए प्लस 3D यानी 3 प्लस 3 इंटू 3, 3 3 जा 9, 3 जा 12 आ जाएगा। क्लियर है। A4 का मतलब भाई ए प्लस 4D यानी कि 3 प्लस 4 इंटू 3, 4 3 12 और 3 15, और फिर 15 में 3 जोड़ोगे तो 18 और फिर 21। A5 आपका आ जाएगा 18, आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। चलिए मैं जल्दी से कर ही देती हूँ। 3 प्लस 5 इंटू 3 18 आ जाएगा, 5 3 15 और 3 18, और A6 आपका आ जाएगा ए प्लस 6D यानी कि 3 प्लस 6 इंटू 3 that is 21। Last में आपने इसको कंक्लूड जरूर कर देना है कि hence 6 numbers inserted, hence 6 numbers inserted between 3 and 24 are 6, 9, 12, 15, 18 and 21। तो इसी क्वेश्चन को ये घुमा के ऐसे भी पूछ सकता था कि फाइंड, देखो भाई ध्यान देना, इसी क्वेश्चन को एग्जामिनर ऐसे भी पूछ सकता था कि find 6 arithmetic means between 3 and 24। तो दोनों तरीके से आपको पता होना चाहिए, वो तभी हो सकता है जब हमारा बेस क्लियर हो। तो ये आपके एक्सरसाइज 9.2 के सभी एग्जाम्पल, सारे कॉन्सेप्ट यहाँ मैंने क्लियर किए हैं। कोई भी आपको डाउट है please do write me in the comment box, और आप मेरे WhatsApp group को ज्वाइन करें जिसका लिंक मैं हर बार अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालती हूँ। अगर आपको मेरे लेक्चर अच्छे लगते हैं then share with your friends, don't forget to subscribe my YouTube channel and give me a thumbs up. Thank you students.